घर में ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे टूल्स होते हैं जिनकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, बट शॉपिंग करते हुए हमारा कभी भी ध्यान नहीं जाता है उन पर। तो आज हम बात करेंगे वीडियो में उन्हीं के बारे में that every home maker should have them in their home. Hello everyone, welcome back once again at Live Simply with Sangeeta. So without any delay, let's start our video. So the first one in the list is this nano tape. इसके फायदे कितने हैं हम सभी जानते हैं। तो बात करते हैं, देखिए हमारे पास बहुत सारे इस तरह शॉपिंग के बॉक्सेस होते हैं, इनको यूटिलाइज कर सकते हैं आप Nano Tape की मदद से, चाहे तो कवर करके या फिर बिना कवर किए भी वॉलपेपर की मदद से आप इनको डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं और Nano Tape हमारा बहुत ज़्यादा हेल्प करती है इसमें इन चीज़ों को यूटिलाइज करने में। तो इस तरह से आप कहीं पर भी इसको पेस्ट कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं Almirah में, किचन में, ड्रेसिंग यूनिट में। And I am saying this with the experience, इसकी स्टर्डीनेस बहुत ज़्यादा ही अच्छी है। ये देखिए कितनी सारी चीज़ें हम डाल के रखते हैं बट फिर भी हिलती नहीं है, काफ़ी स्टर्डी है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। I am attaching this box the side space of my dressing unit. यहाँ पर ज़्यादा विजिबिलिटी भी नहीं होती है और बहुत ज़्यादा काम भी आ जाती हैं इस तरह की चीज़ें। बहुत सारे छोटे छोटे स्टफ आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो इस तरह से Nano Tape की मदद से और खाली बॉक्स की मदद से आप एक अलग से स्पेस क्रिएट कर सकते हैं अपने घर में। And the next one in the list is this cable tie. बहुत सारे लोग इनको यूज़ करते भी हैं घर में, बट इसके पर्पज़ इतने सारे हैं कि गिनाए जाएं तो कम पड़ जाएंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने अपना ये कप होल्डर यहाँ पर होल्ड किया हुआ है Cable Tie की मदद से, क्योंकि इनकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है। कितना भी वेट आप इसके ऊपर डालें तो टूटने का डर नहीं रहता है। और इसके बजाय अगर हम कोई और स्टफ यूज़ करते हैं तो डर लगा रहता है कि वेट से चीज़ें गिर सकती हैं। सेम इसी तरह ये देखिए मुझे पोट हैंग करना था स्टेयर्स में, बट इसमें डायरेक्टली हैंग करने का स्पेस नहीं था, so cable tie will be a better option for this. Without creating any mess, it just hold the thing so nicely. Cooler grass pad को अटैच करने के लिए भी मैं Cable Tie का ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि लंबे टाइम तक पानी के कांटेक्ट में रहने से भी ये गलती नहीं है और स्टर्डीनेस इनकी बहुत ज़्यादा अच्छी है और अच्छी स्ट्रेंथ भी है। तो most of the time I use this cable tie to attach the grass pad of in cooler.
And the next interesting tool is this brush. Actually I bought this for the sofa cleaning and carpet cleaning, but उसके अलावा भी ये बहुत सारे पर्पस सॉल्व कर सकता है। ये देखिए धूल मिट्टी कितनी आती है, तो इस तरह की बास्केट जो कपड़े से बनी है और जिनको वॉश नहीं कर सकते हम रेगुलरली, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। आप चाहें तो अपने कर्टन्स या इस तरह के कपड़े की बास्केट भी इसकी मदद से बड़े अच्छे से साफ कर सकते हैं। इसके ब्रशेस काफ़ी सॉफ्ट रहते हैं। So I use it in many area of my home. And the next one is this lint roller. ये भी बहुत ज़्यादा जगह पर हमें काम आता है। बेडशीट वगैरह तो हम क्लीन करते ही हैं, साथ ही हमारी कोई हैवी साड़ीज़ हैं, दुपट्टाज हैं जिनको हम रेगुलर वॉश या ड्राई क्लीन नहीं करवा सकते, तो सिंगल यूज़ के बाद आप इसकी मदद से उसको क्लीन करके रख सकते हैं। या कोई आपकी ऐसी ड्रेसेस है जिनको आप बार बार वॉश नहीं कर सकते, तो एक बार पहनने के बाद अगर इसकी मदद से साफ करके रखते हैं तो आप लंबे टाइम तक उसको यूज़ कर सकते हैं और आप दोबारा से अपनी Almirah में इसको हैंग कर सकते हैं। Lint Roller की मदद से ये देखिए नेट मैस भी बड़े अच्छे से क्लीन किया जा सकता है। And my next favourite helper is this sticky hooks. इस तरह के हुक्स मैं अक्सर अपने घर पर रखती ही हूँ, किचन में हो, Almirah में हो, वॉशरूम में हो, बहुत जगह ये हमारी हेल्प करते हैं। तो इस तरह से जहाँ Almirah में हमने एक्स्ट्रा हुक नहीं लगवाए हैं तो ये मैंने स्टिकी हुक लगा के रखे हैं ताकि छोटी छोटी चीज़ों को हैंग किया जा सके, जैसे सॉक्स हैं, बच्चों की कैप्स हैं, I card वगैरह हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। इसी तरह वॉशरूम में आप ये देखिए एक्स्ट्रा स्पेस क्रिएट करने के लिए भी इनको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ रहती है इनकी और यूज़फुल भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। As you have seen in my earlier video also, I use them in kitchen as well. बहुत सारी चीज़ों को हैंग करने के लिए यूज़ में लाया जा सकता है। Almirah के पीछे के स्पेस को यूज़ करने के लिए भी हम इनको यूज़ कर सकते हैं। And our next small helper is this Fevikwik. इसको मैं हमेशा अपने साथ रखती हूँ। ये हमें बहुत बार एम्बेरसिंग सिचुएशन से बचाता है। जिस तरह देखिए मेरी सैंडल की हील निकली हुई है, अगर इसको करेक्ट करना है तो मिनटों का काम नहीं है, ये जस्ट सेकंड्स का काम है। कुछ ही सेकंड्स में ये देखिए पूरी तरह से ठीक कर देता है चीज़ों को। तो कई बार इसके यूजेस बहुत ज़्यादा होते हैं, बट हम इनको मोस्टली इग्नोर कर देते हैं।
इसकी मदद से आप काफ़ी अलग अलग तरह के मटेरियल को करेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह बोतल की कैप है, इसका हुक टूट चुका है तो अब ये खुली ही रहती है, तो मैंने सोचा इस बार इस पर भी ट्राई करती हूँ फेविक्विक से, will it work और नॉट, क्योंकि पूरी की पूरी बोतल वेस्ट हो जाती है अगर हमारी कैप टूट जाए तो। But it's properly working. अब ज़रूरत नहीं है नई कैप खरीदने की या नई बोतल खरीदने की, सो it's working perfectly. तो ये देखिए छोटी छोटी चीज़ें हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प कर देती हैं। बहुत बार हमने देखा है हमारे चार्जर के वायर्स की कंडीशन इस तरह से हो जाती है लंबे टाइम तक यूज़ करने के बाद, तो इनको ठीक करने के लिए भी इस तरह की टेप्स जो अलग अलग साइजेस में मिलती हैं is a better option. हर बार नई चीज़ें खरीदने की बजाय हमें उनको थोड़ा सा मेंड करके भी यूज़ कर लेना चाहिए। तो ये देखिए साइज़ के अकॉर्डिंग मैं यूज़ कर रही हूँ ये छोटे वाली टेप। अगर इस तरह से हम टेप इसके ऊपर लगा के इसको कुछ टाइम तक और वर्किंग कंडीशन में बना सकते हैं। सेम इसी तरह ये देखिए मेरी बेटी ने एक आर्ट पीस बनाया था, तो इसको बॉर्डर प्रोवाइड करने के लिए भी मैं टेप का यूज़ कर रही हूँ। टेप के और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, हम सभी जानते ही हैं। तो घर में इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों को रखना बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहता है। कैसा लगा आपको आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। Till then take care, bye and have a nice day everyone.